हेलो दोस्तों, आज हम एलईडी बल्ब के प्रोटेक्शन के लिए बोर्ड बनाना सिखाएँगे। ये बहुत ही हेल्पफुल बोर्ड रहेगा आपके लिए, जिससे कि बिजली कम या ज़्यादा आने से बल्ब बहुत जल्दी जल्दी ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। आज हमने ये बोर्ड बनाया, बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, आप ध्यान से देखिए। हमने एक Socket, चार स्विच प्लस एक Indicator का इस्तेमाल किया है इसमें, और एक चार एम एफ डी का कंडेंसर को इस्तेमाल किया मैं इस्तेमाल में लाया है। Socket को टाइट करेंगे, उसके बाद स्विच लगाएंगे इसमें। दूसरा स्विच लगाएंगे इसके अंदर। अब हम दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। सारे स्विच अच्छे से टाइट करेंगे, Indicator भी लगा देंगे इसके बाद। इसको बराबर से टाइट कर लेंगे अब हम। देखिए दोस्तों, टाइट कर लिए सारे Socket, सारे स्विच, सारे Socket, Indicator बराबर से टाइट कर लिया अब हमने। अभी हम इसकी वायरिंग करेंगे। हमने seven point zero point seven का Wire इस्तेमाल किया है, रेड कलर का। इसका इंसुलेशन हटा देंगे ऊपर का, और स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में बराबर से टाइट करेंगे इसको। इसको लूज कर लेते हैं अब हम। वन बाय वन इसके अंदर बाईपास करेंगे, उसको अच्छे से टाइट करेंगे सारे टर्मिनल को। दोस्तों हम ये जो Wire हम इस्तेमाल कर रहे हैं सिर्फ तीन स्विच के लिए लगा रहे हैं, जो हमने एलईडी के लिए तीन स्विच लगाए हैं। उसके बाद रेड कलर की Wire लेंगे अब हम। ये Socket के बराबर स्विच है, यहाँ लगा देंगे इसको।
एक छोटी सी Wire और लेंगे। इस Socket के बराबर वाले स्विच है, इसके ऊपर वाला टर्मिनल है, ये आउटपुट टर्मिनल होता है, इसमें लगा देंगे। इसके बाद Socket का जो लाइन है, एल लिखा है, उस वाला टर्मिनल में टाइट कर देंगे इस Wire को, जिससे कि स्विच से लाइन मिल जाएगी। हमने न्यूट्रल Wire लिया है ब्लैक कलर का, 0.7 का। इसको Indicator के ऊपर वाले टर्मिनल में टाइट करेंगे। उसके बाद Socket के जिसमें एन बना हुआ है न्यूट्रल, इस वाले में टाइट करेंगे। हमने दोस्तों चार एम एफ डी का कंडेंसर यूज किया है, जिसको कैपेसिटर भी बोलते हैं। ये Led bulb के प्रोटेक्शन के लिए लिया है हमने। इससे हम छः से आठ बल्ब नाइन वाट के, ट्वेल्व वाट के इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये कंडेंसर का काम है, जिससे कि आपके Led bulb के प्रोटेक्शन को रक्षा करेगा, जिससे कि आपके बल्ब जल्दी ख़राब नहीं होंगे, चाहे बिजली कितनी बार कम या ज़्यादा आती रहे, बल्ब आपके ब्लिंकिंग नहीं करेंगे। हमने एक Wire कंडेंसर की इनपुट टर्मिनल में टाइट कर दिया बराबर से, और दूसरी Wire जो है स्विच के टर्मिनल में टाइट कर रहे हैं। दोस्तों ये कैपेसिटर जो है सीरीज में लगाना है, देखिए आप ध्यान से, इसको हमने सीरीज में लगाया है। पहला Wire जो है इसका लाइन का, लाइन के अंदर कैपेसिटर मिलेगी, उसके बाद स्विच में जाएगी। उसके बाद हम ब्लैक Wire लेंगे, दूसरी ब्लैक Wire लेंगे। हमने तीन होल्डर का इस्तेमाल किया है इसमें, देखिए आप, तीन होल्डर का Wire से कनेक्ट कर लिया, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। Wire लगा के रखी हुई है। एक ब्लैक Wire जो, जो कि ब्लैक Wire कॉमन है, तीन रेड Wire है इसमें। इसको हम बोर्ड के अंदर डाल देंगे।
एक ब्लैक है और तीन रेड कलर की Wire है। तो तीनों होल्डर की Wire रेड, एक ब्लैक कॉमन Wire है। दो Wire ब्लैक पहले की, एक ये तीनों Wire को हम Indicator में टाइट कर देंगे। इसमें एक इनपुट Wire है, होल्डर की एक Wire लेंगे, इस वाले स्विच में लगा देंगे ऊपर वाले टर्मिनल में। जो हमने एलईडी बल्ब के प्रोटेक्शन के लिए तीन स्विच बनाए हैं कैपेसिटर के साथ। दूसरी Wire ऊपर वाला लगा देंगे सेकंड स्विच में, तीसरी वाली Wire भी लगा देंगे, बराबर से टाइट कर देंगे इसको हम। तीसरी Wire भी इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। दो इनपुट के लिए हमने Wire बाहर निकाल दी है, ब्लैक और रेड Wire इनपुट के लिए। दोस्तों इसको आप ध्यान से Connection को देख लीजिए। वन टू थ्री तीनों Wire बराबर से अच्छे टाइट हो गई हमारे होल्डर की। और इस सीरीज में हमने कंडेंसर को लगा दिया है। अभी हम उसको टेस्ट करने के लिए बंद करेंगे। दोस्तों बहुत ही हेल्पफुल बोर्ड है ये, जिससे ये आपको एलईडी प्रोटेक्शन के लिए, एलईडी बल्ब के प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जिससे कि बिजली कम या ज़्यादा आती है, बल्ब जो ब्लिंकिंग करते हैं, जलते हैं, बुझते हैं, उसके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आपके एलईडी बल्ब जल्दी ख़राब नहीं होंगे। अगर दो साल चलने वाला बल्ब है, एग्जाम्पल दो साल चल रहा है, उसकी दो साल लाइफ अगर हम चार एम एफ डी का कंडेंसर को यूज़ करेंगे, उसके साथ प्रोटेक्शन के साथ इसको इस्तेमाल करेंगे तो कम से कम पाँच से छः साल, आठ साल भी चल सकता है आपका बल्ब। दोस्तों वीडियो अच्छी लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी हम इसको टेस्ट करेंगे बराबर से तीनों बल्ब लगा के। इसमें एक हमने ज़ीरो वाट ज़ीरो वाट का बल्ब का इस्तेमाल किया है और दो बल्ब जो एलईडी बल्ब इस्तेमाल किए हुए हैं।
ये बोर्ड हम कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर एक बल्ब हैगा तो उसमें 2.5 का कैपेसिटर को इस्तेमाल कर सकते हैं। Wire लगा दी, इसमें पावर आ गई है, Indicator हमारा ऑन हो गया है। पहले स्विच से ज़ीरो वाट का बल्ब, सेकंड से एलईडी बल्ब है, तीसरे स्विच से थर्ड बल्ब, और ये वाला स्विच है socket के लिए। दोस्तों, सिर्फ हमने कैपेसिटर को जो बल्ब के लिए इस्तेमाल किया है, एलईडी एलईडी बल्ब के प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल किया है, socket के लिए इस्तेमाल नहीं किया हमने। बहुत ही अच्छे से ग्लो कर रहे हैं तीनों बल्ब। वीडियो पसंद है आगे ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank.